है अग्याइब अग्याइब तो आज हम कर रहे हैं क्लास टैंथ का एक्सराइज नंबर ट्राइलब पॉइंट वन का कोस्चन नंबर टो तो जैसे कि बच्चों इसमें भी हमारे पास त्रिज्जा दो त्रिज्जा हैं जैसे पहले दृत की दृत को वुद्ध को माना हैं हमने आप ए 8 उसने हमको यह दी हुई है और एक और विरिक है जिसकी त्रिज्जा है 6 तो सबसे पहले वच्चों हम करेंगे माना पहले विःत की त्रिज्जा आरवन बराबर 8 सेंटीमीटर और इसी तरह से आजाएगा दूसरे विःत की त्रिज्जा औ टो बरावर सेग्टिमेटर तो सबसे महले बच्चों हम लेंगे यहां पर व्रीद का शेत्रफल होता है बच्चों यह होता है पाई आर स्केयर यह व्रीद का शेत्रफल है तो इसमें दो है तो इसलिए यहां बनेगा पाई आर स्केयर वन और एक बनेगा पाई आर स्केयर टू यहां से कॉमन आ जाएगा बच्चों इसमें से यह पाई और यह पाई और अंदर आ जाएगा R1 की 2 और R2 की 2 यहां से कॉमर आ गया R1 बच्चों हमारे पास त्रिज्जा जो है वो कितनी है 8 है तो यहां बनेगा 8 की घात 2 R2 हमारे पास 6 है तो यहां बनेगा 6 की घात 2 8 को करेंगे 2 बार तो 8 8 आ जाएगा बच्चों 64 6 को दो बार करेंगे तो चिकम चिकम 36 64 और 36 का जोड़ करेंगे तो 100 पाई आ जाएगा आगे बच्चों फिर हमारे पास एक व्रित और लेना है हमने यह वाला इसको हम मानेंगे R तो माना तीसरे व्रित का जो है त्रिज्या है जो उसकी वो बनेगी आर सेंटीमीटर यानि इसमें मानेंगे हम यह जो है कैपिटल आर मानेंगे बड़ा आर तो इसमें बनेगा तीसरे व्रित का शेत्रफल दो हमारा सेमी रहेगा इसमें भी क्योंकि देखो यहां पर भी देखो जो क्या पूछा गया है तो इसमें भी क्या जाएगा यह जो है हाँ यहां पर आजाएगा यहां पर यह वाला फिर उसके बाद हम यहां लेंगे सबसे पहले पाई और यहां बराबर में सो पाई जो हमारा यह वाला सो पाई आया है तो पहली कटिंग हो जाएगी यह जो है इन दोनों की हो जाएगी यह पाई पाई से यह दोनों पहले क्या हो जाएंगे बच्चो कट हो जाएंगे यहां से मिलेगा हमको आर टू और यह हमारा मिलेगा सो यह दो यहां से हटेगा त सो के जो है वर्गमूल में दस आते हैं दो बार, दस धाम सो होते हैं न, अब यहां से दस का दस से क्या बन जाएगा बच्चो, जोड़ा बन जाएगा, पेर बन जाएगा, तो आर बराबर एक देखो, इसमें से हमें एक रकम ले लेंगे बाहर, तो यहां से हमारे पास आ पॉइंट वन का question number second ठीक है बच्छों तनको